इस साल के अंत में होने वाले अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में भारतीय अमेरिकियों का वोट अहम भूमिका निभाने वाला है। 48 लाख भारतीय अमेरिकियों में से 21 लाख वोट देने के काबिल हैं। यही वजह है कि अप्रवासी भारतीय अमेरिकी राजनीति में बेहद अहम माने जा रहे हैं। 2024 के राष्ट्रपति चुनाव की दौड़ में डेमोक्रेटिक पार्टी की ओर से कमला हैरिस और रिपब्लिकन पार्टी की ओर से डोनाल्ड ट्रंप उम्मीदवार हैं।
And having uh, the country accept uh, a woman whose heritage is uh, black and Indian is very encouraging. So that she could be, and I think personally she will be the next president of the United States. And it will make me very proud to see that in my lifetime, an Indian woman will see, will sit in the highest seat of the United States of America.
हैरिस के अभियान ने लोटस फॉर पोटस जैसे मीम्स को बढ़ावा दिया है, जिन्हें भारतीय अमेरिकी कम्युनिटी में शेयर किया जा रहा है। कमला का हिंदी में मतलब कमल होता है। दक्षिण एशियाई महिलाओं के ग्रुप, जिसे चिट्टी ब्रिगेड भी कहा जाता है, वो अलग-अलग कम्युनिटी के जरिए कमला हैरिस के लिए समर्थन जुटाने में लगी हुई हैं। हालाँकि कमला हैरिस के लिए भारतीय अमेरिकियों के सपोर्ट की गारंटी नहीं है। राजनीति के कुछ जानकारों का कहना है कि अर्थव्यवस्था, इमिग्रेशन और क्लाइमेट चेंज और कल्चरल प्राइड जैसे मुद्दों पर भी समर्थन निर्भर करेगा। कुछ भारतीय अमेरिकी वोटरों ने इमिग्रेशन और रिप्रोडक्टिव राइट्स को लेकर हैरिस की नीतियों पर चिंता जाहिर की है। कम्युनिटी की डाइवर्सिटी से भी इस पर असर पड़ेगा।
So there are different ways that Indian diaspora is organizing for Kamala Harris, right? And, and the beauty of the whole thing is that there is something for everybody, right? So people who can afford to give money, they can give money. People who have less time, they can engage according to the time they have. Uh, Chitti Brigade is like Auntie's Brigade, right? So they're all getting together and reaching out to the Indian community um, in different ways. Postcard writing, right? Writing to the voters uh, generally, bigger like a sloth of voters in all other uh, states, but also targeted to fellow South Asians.
डेमोक्रेटिक नेशनल कन्वेंशन में कमला हैरिस ने राष्ट्रपति पद के लिए अपना नॉमिनेशन स्वीकार कर लिया है। राष्ट्रपति चुनाव में भारतीय अमेरिकी कम्युनिटी की भूमिका और इसका असर अहम हो सकता है।